मित्रो जैश्री राम रामधारी सिंग दिनकर जी द्वारा रचित रश्मी रथी नामक महा कावय की कुछ पंक्तियां एक संदर्भ है जब पांडव अज्यात वास से वापस आए तो श्री किष्ण को पहले से आभास हुआ महा भारत के कारण होने वाले विद्वश का महा भारत के कारण होने वाली लोग की मित्यू का महा भारत के भैंकर परिणाम का तो श्रीकिष्ण ने एक मैत्री समझोता दुरियोधन को कोर्वो की सभा में देने का निर्णे किया कि भेंकर विध्वंश बचाने का कुछ परियास किया जाए और किसी भी तरीके से दुरियोधन को समझाया जाए दुरियोधन कोर्वो पांडवों के बीच में जो युद्ध होना है उसको किसी भी तरीके से रोका जाए श्रीकृष्ण शांती दूद बनकर कोर्वो की सभा में जाते हैं और दुरियोधन के सामने प्रस्ताव रखते हैं कि किसी भी तरीके से ये युद्ध रोका जाए दुरियोधन अपनी मैं में अपने एहंकार में अपने जूटे घमंड में पूरा लिप्त था और उसने ये सोचा कि ये शिरी किष्ण मातर एक छोटा सा ग्वाला तुच्छ सा व्यक्ती और जिसको राजनीती का कोई ग्यान ही नहीं वो मुझे समझाने या शांती दूद बनकर मुझे बताने यहाँ पे आया है और उसने क्या गलती कि ये कि कि उसने श्री किष्ण को बांधने की वहाँ पे शांती दूद को बांधने की कोशिश की पहले तो यही सिद्धानतों का अंदेखा किया गया कि शांती पूरे महाभारत का भुष्य बता डाला कि आगे जब यह महाभारत होगा तो ऐसा ऐसा होगा कुछ पंक्तिया हैं सुनिए वर्शो तक वन में घूम घूम बांधा विग्नों को चूम चूम सहधूग घाम पानी पत्थर पांडव आये कुछ और निखर सो भागे न हर दिन सोता है देखें आगे क्या होता है मैत्री की रहा पिलाने को भेंकर विद्वन्ष बचाने को दुर्योधन को समझाने को भगवान हस्तिनापुर आए मैत्री का समझोता लाए दो न्याए श्रिकिष्ण कहते हैं दो न्याए अगर तो आधा दो यदि इसमें भी कोई बाधा हो तुम देदो केवल पांच गाउं रखो अपनी धर्ती तमाम हम वहीं चैन से खाएंगे परी जन पर असी न उठाएंगे श्रीकेष्ण कहते हैं कि तुम सिर्फ पांच गाउं पांडों को देदो ये महाभारत का व्युद्ध रुख जाएगा और किसी भी तरीके से जो भेंकर विद्वांश होना है जो अकाल मिर्ट्यों होनी है वो सब रुख जाएगा दुरियोधन वहभी देना सका आशी समाज की लेना सका उल्टा हरी को बांधने चला जो था असाधने चला जब नाश मनुझ पर छाता है पहले विवेक मर जाता है अब श्रीकिष्ण जैसे ही दुरियोधन बांधने के लिए श्रीकिष्ण मों जंजीर लेकर दोड़े हरी ने भेंकर हूंकार किया अपना सुरूप विक्राल किया डगमग डगमग दिगज डोले भगवान कुपित्हो कर बोले जंजीर उठा और साध मुझे हाँ हाँ दुरियोधन पांध मुझे ये देख गगन मुझ में ले है, ये देख पवन मुझ में ले है, मुझ में विलीन जंकार सकल, मुझ में ले है संसार सकल, अम्रत फूलता है मुझ में, संघार जूलता है मुझ में श्रीकिष्ण ने अपना विक्राल रूप दिखाया अम्रत पूलता है मुझ में, संघार जूलता है मुझ में उद्यांचल मेरा दिप्त भाल, भूमंडल वक्षिस्थल विशाल मुझ परिदी बंद को घेरे हैं, मेराग मेरु पग मेरे हैं दिखते जितने नक्षत्र निकल, सब है मेरे मुख के अंदर दिखो, तो दिश्य कांड देख, मुझ में पूरा भ्रम्मान देख चर अचर जीव जग असर अक्षर, नश्वर मनुष्य सुर्जाति अमर सत्कोटी सूर्य, सत्कोटी चंद्र, सत्कोटी सरितसर सुन्दमंद सत्कोटी विष्णू भ्रम्मा महेश, सत्कोटी विष्णू जलपति धनेश सत्कोटी रुद्र, सत्कोटी काल, सत्कोटी दंडदन लोकपाल जंजीर उठा और साध इने, हाँ दुरियोधन बान इने भूगोल अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख ये देख जगत का आदी सरजन ये देख महाभारत कारण मितको से पटी हुई भू है, पहचान इसमें कहां तू है अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख मुठी में तीनो काल देख, मेरा सरूप विक्राल देख सब जनम मुझी से पाते हैं, फिर लोट मुझी में आते हैं बढ़ जाती मेरी दिष्टी जिधर, हसने लगती है सिष्टी उधर मैं जभी मुंदता हूं मोचन, छा जाता चारो और मरण तू मुझे बांधने आया है, जन्जीर बड़ी क्या लाया है जो मुझे बांधना चाहे, मन तो पहले बांध अनंत गगन सूने को साध न सकता है, वो मुझे बांध कब सकता है अब श्री किश्न कहते हैं, हितवचन नहीं तोने माना, मैंत्री का मोल न पहचाना तो ले, मैं भी अब जाता हूं, अंतिम संकल्प सुनाता हूं याचना नहीं, अब रन होगा, जीवन जय के मरण होगा दुर्योधन युद्ध ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा भाई पर भाई तूटेंगे विश्बान धन उससे चूटेंगे एक दिन तु भूसाई होगा हिंसा का परदाई होगा थी सभासन सब लोग डरे चुप्थे आथे बेहोश पड़े केवल दो नर नागाते थे थित्राष्टे विधुर सुपाते थे कर जोड खड़े कम्रिदित निर्भै दोनों पुकारते थे जै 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 दोस्तो इन कुछ पंक्तियों में श्री किष्ण ने जितने भी सभामे व्यक्ति बैठे थे सब को पूरे महाभारत का परचंड विध्वन्ष का भास करवा दिया श्री किष्ण ने यहां तक बता दिया कि सुरू कैसे हो कैसे होगा महाभारत और इसका अंत क्या होगा दुर्योधन युद्ध ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा भाई पर भाई टूटेंगे विश्पान धनुस से छूटेंगे एक दिन तु भूसाई होगा इंसा का परदाई होगा दोस्तो जैसी लिए